Hello guys, आज की वीडियो वैज्ञानिक यंत्र तथा उनके उपयोगों की है। इन वैज्ञानिक यंत्रों से रिलेटेड एक या दो प्रश्न हर एक एग्जाम्स में आ ही जाते हैं, तो वीडियो को बहुत ही आसानी से बनाया गया है। जीके ट्रिक बताई गई है जो आपको आसानी से सारे ही वैज्ञानिक यंत्र याद हो जाएंगे। हमने यहाँ पर इम्पोर्टेंट वैज्ञानिक यंत्रों को इंक्लूड किया है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जो भी वीडियो अपलोड की जाती है वो सबसे पहले और जल्दी से जल्दी आपके पास पहुंचे। वीडियो अगर जानकारीपूर्ण लगता है तो प्लीज़ अपने मित्रों के बीच शेयर कर दें और लाइक तो बनता ही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। पहला वैज्ञानिक यंत्र है पायरोमीटर। पायरोमीटर अति उच्च ताप को मापने में यूज़ किया जाता है। इसको याद करने की बहुत ही अच्छी शॉर्ट ट्रिक है। देखिए, पायरोमीटर में नाम आ रहा है पाई, और पाई क्या कर रहा है, रो रहा है। और वह क्यों रो रहा है? क्योंकि तापमान बहुत ज़्यादा है, इसलिए पाई को रोना आ रहा है। तो पायरोमीटर यूज़ होता है उच्च तापमान को मापने में। पायरोमीटर बहुत ही इम्पोर्टेंट है, यह कई बार सरकारी एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है थर्मामीटर। थर्मामीटर का उपयोग है शरीर का ताप मापने में। फ्रेंड्स देखिए, आपका पायरोमीटर भी ताप नापने में यूज़ होता है और थर्मामीटर भी, पर पायरोमीटर अत्यंत उच्च ताप मापने में यूज़ होता है, जैसे कि गर्म लोहे की सतह का ताप मापने में। थर्मामीटर शरीर का ताप मापने में यूज़ होता है। थर्मामीटर को याद करने की ट्रिक क्या है? देखिए, थर्म का मतलब होता है ताप, ठीक है, तो शरीर का ताप मापने में थर्मामीटर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर द्रव का घनत्व मापने में यूज होता है। देखिए फ्रेंड्स, हाइड्रोमीटर में द्रव की आवाज आ रही है, हाइड्रो, ड्रो, रो, द्रव, द्रव, ठीक है। तो हाइड्रोमीटर कहाँ यूज होता है? द्रव का घनत्व मापने में। नेक्स्ट है हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर का उपयोग होता है हवा की आर्द्रता मापने में। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा, हाइग्रोमीटर और हाइड्रोमीटर में। हाइड्रोमीटर में द्रव की आवाज़ आ रही है, ड्रो, ड्रो, द्रव, ठीक है। और जो हाइग्रोमीटर है उसको कैसे याद करेंगे? कौन व्यक्ति हाइग्रो करेगा? जो व्यक्ति आदर्श होगा, तो आर्द्रता आदर्श, ठीक है। तो हाइग्रोमीटर यूज होता है हवा की आर्द्रता मापने में। नेक्स्ट है सोनार। सोनार पानी के भीतर छिपी वस्तुओं का पता लगाने में यूज होता है। देखिए फ्रेंड, इसको कैसे याद करेंगे? सोनार में आ रहा है सोना, ठीक है, तो पहले ज़माने में सोने को शिप के थ्रू ट्रांसपोर्ट किया जाता था, तो कभी कभी यह शिप पानी में डूब भी जाता था। ठीक है, तो सोने का पता लगाने के लिए क्या करेंगे? सोनार यूज़ करेंगे, क्योंकि पानी में चीज़ क्या हो गई है? डूब गई है, खो गई है। ठीक है, तो सोनार यूज़ होता है पानी में छिपी हुई वस्तुओं का पता लगाने में। फ्रेंड्स, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी कई बार पूछा गया है एग्जाम्स में। नेक्स्ट है फेडोमीटर। फेडोमीटर समुद्र की गहराई मापने में यूज़ किया जाता है। फ्रेंड्स ध्यान रहे, जो सोनार है वह समुद्र में छिपी हुई वस्तुओं का पता लगाने में यूज़ किया जाता है, जबकि फेडोमीटर समुद्र की गहराई मापने में यूज़ होता है। फेडोमीटर को याद करने की बेस्ट ट्रिक है, देखिए क्या कहते हैं, नेकी कर दरिया में फेंको। ठीक है, तो दरिया की जगह क्या हो गया? समुद्र हो गया, और फेंको की जगह क्या हो गया? फेडोमीटर हो गया। तो फेडोमीटर कहाँ यूज हो रहा है? समुद्र की गहराई नापने में। नेक्स्ट है स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप हृदय की धड़कन सुनने में यूज होता है। स्टेथोस्कोप को याद करने की बेस्ट ट्रिक है, देखिए स्टेथोस्कोप में क्या आ रहा है? स्टे। ठीक है, और अगर हृदय की धड़कन स्टे कर जाए तो व्यक्ति क्या होगा? जिंदा नहीं रहेगा। तो स्टेथोस्कोप कहाँ यूज हो रहा है? हृदय की धड़कन को सुनने में। नेक्स्ट है स्फिग्नोमैनोमीटर। स्फिग्नोमैनोमीटर का यूज होता है ब्लड प्रेशर। देखिए जितने भी वैज्ञानिक यंत्र यहाँ पे बताए जा रहे हैं वो सब इमेज के थ्रू बताए जा रहे हैं। ये वाली भी इमेज आपने देखी ही होगी, तो इस इमेज को देखने से फ्रेंड्स एक बार आप रिपीट कर लीजिएगा। I am very much ensure that कि आपके अनकॉन्शियस माइंड में सारे ही वैज्ञानिक यंत्र और उनके उपयोगों की ट्रिक अच्छे से बैठ जाएगी। नेक्स्ट यंत्र है पॉलीग्राफ। फ्रेंड्स ये भी बहुत इंपॉर्टेंट वैज्ञानिक यंत्र है, बहुत ही अच्छा वैज्ञानिक यंत्र है पॉलीग्राफ। पॉलीग्राफ झूठ के पता लगाने का यंत्र है। देखिए क्या करना है, कैसे याद करना है इसको, पॉलीग्राफ को। पॉली माना बहुत सारे, ठीक है, तो जो व्यक्ति बहु नेचर का होगा, कभी कोई बात कर रहा है कभी कोई बात कर रहा है, तो निश्चित तौर पर ही वह व्यक्ति झूठ बोलता होगा। तो पॉलीग्राफ का कहाँ यूज होता है? झूठ का पता लगाने में। नेक्स्ट है एनीमोमीटर। एनीमोमीटर का उपयोग है हवा की स्पीड ज्ञात करने में। देखिए एनीमोमीटर में स्वर आता है एंटीना का। एंटीना खराब होने का कारण क्या हो सकता है? हवा की स्पीड भी हो सकती है। हवा तेज चलती है, एंटीना घूम जाता है और टीवी में पिक्चर क्लियर नहीं आती थी पहले। ठीक है, तो एनीमोमीटर का यूज़ कहाँ हुआ? हवा की स्पीड को ज्ञात करने में। नेक्स्ट है लक्समीटर। लक्समीटर का उपयोग होता है प्रकाश की तीव्रता मापने में।
लक्स में स्वर आता है फ्लक्स का और फ्लक्स का संबंध है प्रकाश से, तो लक्स मीटर यूज होता है प्रकाश की तीव्रता मापने में। यंत्र है बैरोमीटर। बैरोमीटर वायुमंडलीय दाब मापन यंत्र है। देखिए बैरोमीटर को कैसे याद करना है, बैरो में आ रहा है बैर, बैर मतलब दुश्मनी, ठीक है। तो वायुमंडलीय दाब हमारा दुश्मन है। जब वायुमंडलीय दाब कम होता है तो क्या आता है? तूफान आता है, आंधी आती है। नेक्स्ट है कैरेट मीटर। कैरेट मीटर सोने की शुद्धता का पता लगाने में यूज होता है। देखिए कैरेट मीटर में कैरेट आ रहा है तो 24 कैरेट का सोना, ठीक है। तो कैरेट मीटर कहाँ यूज हुआ? सोने की शुद्धता का पता लगाने में। नेक्स्ट है रडार। रडार का उपयोग होता है रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने में। फ्रेंड्स यह भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसमें एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि रडार में किन तरंगों का उपयोग किया जाता है, तो वो तरंगे हैं रेडियो तरंगे। रडार को याद करने की सबसे अच्छी ट्रिक कौन सी है? आप रडार की फुल फॉर्म ही याद कर लीजिए। रडार की फुल फॉर्म है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग, ठीक है। तो डिटेक्शन का मतलब है ज्ञात करना और रेंजिंग का मतलब है कि वस्तु कितनी दूर है। रडार का उपयोग स्पेशली एयरक्राफ्ट में किया जाता है। नेक्स्ट है सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ एक ऐसा यंत्र है जिससे भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। एग्जाम्स में यह भी क्वेश्चन पूछने में आ जाता है कि भूकंप की तीव्रता का पैमाना क्या है, मतलब कि भूकंप किस पैमाने पर मापा जाता है, तो वो पैमाना है रिक्टर पैमाना। तो इसको याद करने की बेस्ट ट्रिक क्या है फ्रेंड्स? देखिए सिस्मोग्राफ में आ रहा है सिसकी, सिसकी लेना, ठीक है। तो अगर कोई व्यक्ति सिसकी ले रहा है तो क्या करेगा? कांपेगा। और कब कांपेगा? जब भूकंप आएगा। भूकंप आने पर भी लोग कांपते हैं और सिसकियाँ लेने पर भी कांपते हैं। तो बहुत ही आसान ट्रिक हो गई। सिस्मोग्राफ कहाँ यूज हुआ? भूकंप की तीव्रता को मापने में। फ्रेंड्स इन सभी वैज्ञानिक यंत्रों को आप दोबारा से फिर से देखिए और जो भी ट्रिक बताई गई है उसको फिर से रिपीट करिए। अगर एक बार आपने रिपीट कर लिया तो आपकी अनकॉन्शियस माइंड में सारी ही ट्रिक ऐसी बैठ जाएंगी कि आपको ज़िंदगी भर नहीं भूलेंगी और आपको याद करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर इमेज के साथ में आपने सभी ट्रिक्स को याद किया है तो, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट है लैक्टोमीटर। लैक्टोमीटर का प्रयोग किया जाता है दूध की शुद्धता को मापने में। लैक्टोमीटर के नेम से ही क्लियर है, लैक्टो में आता है दूध, ठीक है। तो दूध की शुद्धता को मापने में किस यंत्र का प्रयोग हुआ? लैक्टोमीटर का। नेक्स्ट है अल्टीमीटर। अल्टीमीटर समुद्र तल से ऊंचाई मापने में यूज होता है। देखिए अल्टीमीटर में क्या आ रहा है? अल्टी, अल्टी मतलब अल्टी पल्टी। अगर हम अल्टी पल्टी करते हैं, लुढ़कते हैं, तो कहाँ पर लुढ़कते हैं? पहाड़ों पर। और पहाड़ों की क्या होती है? बहुत ही ऊंचाई होती है, ठीक है। तो अल्टीमीटर का प्रयोग कहाँ हुआ? ऊंचाई मापने में। समुद्र तल से ऊंचाई मापने में अल्टीमीटर का प्रयोग किया जाता है।
नेक्स्ट है ओडोमीटर। ओडोमीटर का उपयोग होता है पहियों द्वारा तय की गई दूरी मापने में। देखिए ओडोमीटर में क्या आ रहा है, ऑडी, ऑडी कार में क्या होंगे, पहिए होंगे। ठीक है, तो ओडोमीटर का प्रयोग कहाँ हुआ, पहियों द्वारा तय की गई दूरी मापने में। नेक्स्ट है बाइनोक्यूलर। बाइनोक्यूलर का उपयोग किया जाता है दूरस्थ वस्तुओं को देखने में। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बाइनोक्यूलर में क्या है, बाइनो, बाइना, चाइना। ठीक है, तो चाइना से जो भी वस्तुएं आती हैं हम उन्हें जरूर देखते हैं, और चाइना क्या है, बहुत दूर है, तो बाइनोक्यूलर का उपयोग कहाँ हुआ, दूरस्थ वस्तुओं को देखने में। लास्ट वैज्ञानिक यंत्र है सेक्टेंट। सेक्टेंट का उपयोग किया जाता है दो वस्तुओं की कोणीय दूरी को मापने में। तो इसको याद कैसे करेंगे, देखिए फ्रेंड्स, सेक्टेंट में वर्ड आ रहा है सक्सेस, सेक्टेंट सक्सेस। उसी व्यक्ति को सक्सेस मिल सकती है जो व्यक्ति दो वस्तुओं व्हाट्सएप और फेसबुक से दूर रहे। ठीक है, तो सेक्टेंट का यूज कहाँ हुआ, दो वस्तुओं की कोणीय दूरी को मापने में। तो होपफुली गाइस आपको वैज्ञानिक यंत्र और उनके उपयोगों को याद करने की ट्रिक बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो गाइस प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर लें, वीडियो को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।